दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस फ़ोन से हम इस फ़ोन पे कॉल किया है तो इस फ़ोन का आप कॉल बैकग्राउंड देख सकते हैं। ये देखने में जो है काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है, काफ़ी खूबसूरत जो है दिख रहा है। अगर आप भी चाहते हैं कि कॉल आने पे फुल स्क्रीन फ़ोटो सेट कर पाए, कॉल बैकग्राउंड में कोई भी कॉल करे तो फुल स्क्रीन जो है फ़ोटो दिखे, तो आज का पूरा वीडियो आपके लिए है। देन अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हैं शुरू से लेकर अंत तक, तो कॉल बैकग्राउंड में भी फोटो दिखेगा और कॉल आने पे भी जो है फुल स्क्रीन जो है फोटो दिखेगा। तो ये हम कैसे सेट किया है, आप कैसे सेट करोगे, जानने के लिए आपको वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कॉल बैकग्राउंड में भी ये फोटो दिख रहा है और कॉल आने पे भी जो है ये फोटो दिख रहा है। और ये बिना किसी ऐप के आप सेट कर सकते हैं, आपको कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करना है। आपके फ़ोन में एक ऐसा सेटिंग छुपा हुआ है जिसके बारे में आपको पता नहीं है। वो सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में ऑन कर देते हैं ना, तो फिर अपने गैलरी के उन सारे फोटो को यहाँ पे लगा पाओगे जिस फोटो को आप यहाँ पे लगाना चाहते हो। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, काफ़ी कमाल का वीडियो होने वाला है। तो वीडियो आपको शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, तभी जो है आप अपने फ़ोन में ये ट्रिक कर पाओगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कि ये ट्रिक हम अपने फ़ोन में कैसे सेट करेंगे। तो जो वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो के नीचे आप देखोगे तो आपको एक लाइक का बटन यहाँ पे दिखेगा। तो क्या करना है, वीडियो को यहाँ से लाइक कर देना है। लाइक इसलिए करना है क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगता है और लाइक करने में कोई पैसा नहीं लगता है। तो आप लोग यहाँ से लाइक कीजिएगा, शेयर पे टच करके इसको दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में किस कंपनी का फ़ोन यूज कर रहे हैं उस कंपनी का नाम लिख के यहाँ पे ज़रूर भेजिएगा। अब चलिए वीडियो में आगे बढ़ते बताते हैं कि कॉल आने पे फुल स्क्रीन फोटो जो है कैसे सेट करोगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आओगे तो यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन मिलेगा नीचे से ऊपर की तरफ। अगर यहाँ पे नहीं मिलता तो ऊपर आप सर्च बॉक्स में सॉफ्टवेयर अपडेट सर्च भी कर सकते हो। तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट पे टच करना है, डाउनलोड इंस्टॉल का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे टच करना है। देन आपको अपना सॉफ्टवेयर जो है अपडेट यहाँ पे कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे मेरा अपडेट जो है एक मार्च को हुआ है, तो यहाँ पे भी नया अपडेट है, तो अभी कोई भी नया अपडेट जो है नहीं आया, ठीक है। अगर आपके फ़ोन में आया है तो अपडेट कर लीजिएगा। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद आपको अपना कॉल सेक्शन, कॉल वाला ऐप है, इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट दिखेगा ना, जहाँ पे आपको टच करके सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आओगे तो बहुत सारा सेटिंग आपको अपडेट करने के बाद मिलेगा, जो कि यहाँ पे आपको जो है फोटो लगाने का ऑप्शन भी जो है देगा। तो यहाँ पे कॉल बैकग्राउंड का ऑप्शन सेटिंग नया आ गया है, इसके ऊपर हम टच करेंगे। देन यहाँ पे सिम वन और सिम टू सेलेक्ट करने का ऑप्शन जो है देगा, तो आपको कोई भी एक सिम सेलेक्ट कर लेना है। उस पर टच करोगे तो यहाँ पे आपको ये फोटो दिखेगा। पहले फोटो नहीं दिखेगा, पहले किस टाइप का दिखेगा, तो पहले आपको इस टाइप का जो है दिखेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिख रहा है ना, ठीक इस तरह से दिखेगा। तो यहाँ पे आप सोचोगे कि यार फोटो में कैसे लगाऊँ, तो यहीं पे फोटो लगता है। बैकग्राउंड का जो ऑप्शन दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको टच करना है, ऊपर प्लस का आइकन दिखेगा, ठीक है, उसके ऊपर टच करना है और गैलरी का आइकन दिखेगा, वहाँ पे टच करना है। अब गैलरी में आ गए तो गैलरी से आपको एक फ़ोटो लेना है। जिस भी फोटो को आप लगाना चाहते हो वो फोटो जो है यहाँ से आप ले सकते हैं। तो मैं गैलरी से एक फ़ोटो लेता हूँ, जैसे कि ये वाला फोटो मैं ले लिया। तो ये वाला फोटो मैं सेट कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हैं मुँह के सामने जो यहाँ पे इसका टेक्स्ट आ जाता है तो टेक्स्ट हमें जो है यहाँ पे नहीं दिखता है। तो मैं फिर से बैकग्राउंड के ऊपर टच करूँगा, प्लस के आइकन पर टच करके फिर से गैलरी में जाऊँगा और कोई ऐसा फोटो लूँगा कि टेक्स्ट भी जो है ना दिखे। तो मैं यहाँ पे ये फोटो ले लिया। अब देखिए टेक्स्ट ऊपर चला जा रहा है, चेहरा पूरा दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे क्या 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 करूँगा, सेट एज कॉल बैकग्राउंड के ऊपर टच कर दूंगा, बैक जो है आ जाऊँगा। अब बैक आ गए, अब यहाँ पे फ़ोन रख देते हैं और देखिए दूसरे फ़ोन से यहाँ पे हम कॉल करते हैं। अब कॉल करेंगे ना तो क्या हुआ कि कॉल आएगा तो कॉल बैकग्राउंड में जो है फोटो दिखेगा और कॉल आने पे भी जो है फोटो दिखेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कॉल बैकग्राउंड में भी फोटो दिख रहा है और कॉल उठाने पे भी जो है फोटो दिख रहा है। तो देख सकते हैं, तो इस तरह से कॉल बैकग्राउंड कॉल उठाने पे भी जो है फोटो आप लगा सकते हैं और फ़ोन को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। गाइस वीडियो कैसा लगा, वीडियो से जरा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। उम्मीद है ये ट्रिक आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा, काफ़ी पसंद आया होगा। सो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में नया ट्रिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।